खबर इस सप्ताह की है, वो ये है कि भारतवर्ष में अब तक हमने दो करोड़ टेस्ट कर लिए हैं। इसमें आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन टेस्ट शामिल हैं। पिछले 24 घंटों में हमने छः लाख साठ हज़ार टेस्ट देश भर में किए हैं और जो रिकवर्ड केसेस हैं उनकी संख्या अब एक्टिव केसेस के दुगने से भी ज़्यादा हो गई है। और जो केस फैटिलिटी रेट है इस समय देश में, वो पहले लॉकडाउन के समय से यानी 25 मार्च के समय से लेकर अब तक सबसे कम बिंदु पर है। अब जब हम टेस्टिंग की बात कर रहे हैं और आपको ये बता रहे हैं कि पिछले 24 घंटे में छः लाख साठ हज़ार टेस्ट देश भर में हुए, तो 24 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जहां की जो पर मिलियन टेस्ट की संख्या है वो देश की औसत पर मिलियन टेस्ट की संख्या से ज़्यादा है। वो चौबीसों राज्य तो हम यहाँ आपको नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन हम उनमें से जो बड़े राज्य हैं या जिनकी संख्या बड़ी है वो दिखा रहे हैं। देश के स्तर पर पर मिलियन टेस्ट्स का जो संख्या है वो पंद्रह हज़ार एक सौ उन्नीस है, यानी the country shows 15,119 tests per million, whereas we have Goa which has 84,000 tests per million, we have Delhi 57,000 tests per million, Tripura जो नॉर्थ ईस्ट में छोटा राज्य है 40,000 tests per million, Jammu Kashmir 38,000 tests per million, Tamil Nadu 35,000 tests per million and so on. यानी अनेक राज्यों ने और अनेक संघ शासित क्षेत्रों ने अपनी टेस्टिंग कैपेसिटी को बढ़ाया है, आरटीपीसीआर को भी और रैपिड एंटीजन को भी, और उसकी वजह से अब वो कॉम्प्रिहेंसिव रूप से टेस्टिंग कर रहे हैं और देश के एवरेज से अधिक टेस्टिंग कर रहे हैं। अब जैसा कि हम आपको बताते रहे हैं कि डब्ल्यू एच ओ का ये कहना है कि आपको 140 टेस्ट प्रतिदिन प्रति 10 लाख की जनसंख्या पर करने चाहिए, 140 tests per day per million of population, और इस टेस्टिंग के स्तर को बनाकर रखना चाहिए ताकि आपकी पॉजिटिविटी धीरे-धीरे कम हो। पहले 10% तक का आपको लक्ष्य रखना चाहिए, इवेंचुअली 5% या उससे कम की पॉजिटिविटी का लक्ष्य रखना चाहिए। ये ब्रॉड गाइडलाइंस डब्ल्यू एच ओ की हैं। आप अगर इस पे दृष्टि डालें तो आपको ये जानकारी मिलेगी कि 28 राज्य ऐसे हैं और यूटीज़ ऐसे हैं जो 140 टेस्ट प्रतिदिन प्रति 10 लाख की जनसंख्या से अधिक कर रहे हैं। अगर आप भारत का एवरेज देखें तो वो 479 है। भारत के एवरेज से अधिक टेस्ट करने वाले राज्यों में जो राज्य हैं उनकी जानकारी हमने आपको दी है।